यूपीमेंकाबा इस गाने के जरिए अपनी घर घर अलग पहचान बनाई लोक गायिका neha singh rathore ने। neha singh rathore यूपी के विधानसभा चुनाव के दौरान काफी ज्यादा सुर्खियों में आ गई, जब साल 2022 में ये चुनाव हुए थे। यूपीमेंकाबा ये गाना उन्होंने क्या गाया, neha singh rathore को हर कोई जानने लगा। लेकिन एक बार फिर से neha singh rathore चर्चा का विषय बन चुकी हैं। दरअसल कानूनी पचड़े में अब वह इसी गाने के चलते फंस चुकी हैं। आपको बता दें, यूपीमेंकाबा गाने का दूसरा सीजन रिलीज किया गया उनके YouTube चैनल पर और देखा गया यहां पर कि neha singh rathore यहां पर योगी सरकार पर निशाना साधती हुई नजर आई हैं। कानपुर देहात में जो मां बेटी इस दुनिया को अलविदा कहकर चली गई, उस अग्निकांड पर उन्होंने योगी सरकार पर कटाक्ष किया है। ऐसे में देखा जाए तो neha singh rathore को अब पुलिस के द्वारा नोटिस भी भेज दिया गया है और इस नोटिस पीरियड में उनसे सात सवाल पूछे गए हैं और उन सात सवालों का जवाब महज तीन दिनों में neha singh rathore को देना है। लेकिन neha singh rathore साफ तौर पर कह चुकी हैं, इनकार कर चुकी हैं कि बिना वकीलों के राय मशवरे के वह जवाब नहीं देने वाली हैं। वह पहले भी गाती थी, वह आगे भी गाएंगे। आखिरकार उन्होंने ऐसी गलती क्या की है? ऐसे तो कोई भी शब्द उन्होंने नहीं लिखे हैं कि उन्हें अब यहाँ पर पुलिस ने नोटिस भेज दिया है। ऐसे में देखा जाए तो सपा प्रमुख akhilesh yadav यहां पर उनके समर्थन में उतरे हुए हैं और neha singh rathore के गाने यूपीमेंकाबा के जरिए भाजपा पर निशाना साध दिया है। साफ तौर पर कह दिया है कि भाजपा अगली बार राज्य से सत्ता से बाहर होगी। ऐसे में देखा जाए तो neha singh rathore क्या कुछ कहती हुई नजर आई हैं, ये आपको जानकारी देना चाहेंगे। बीते कल उनके कई बयान सामने आए। उन्होंने अपने इंटरव्यूज में खुलकर अपनी बात रखी। उन्होंने खुलासा किया कि सबसे पहले पुलिस उनके ससुराल पहुंची और उनके ससुर जी को नोटिस थमा दिया, लेकिन बाद में पुलिस उनके यहां भी पहुंची। देखा गया तो यहां पर neha singh rathore अब साफ तौर पर अपनी बात खुलकर रखती हुई नजर आई हैं। अब नेहा सिंह ने यहां पर एक बार फिर से योगी सरकार पर निशाना साध दिया है। क्या कुछ कहती हैं नेहा सिंह, ये आपको जानकारी देना चाहेंगे। दरअसल जानकारी के लिए आपको बता दें कि neha singh rathore का कहना है कि वह नशे में इन गानों को नहीं लिखती हैं। अपने गीत में कानपुर देहात में बुलडोजर एक्शन के दौरान आग में जलकर, अ, इस दुनिया को अलविदा कहकर चली गई मां बेटी का उन्होंने जिक्र किया। यूपी सरकार पर उन्होंने कटाक्ष कर दिया। अब उनका कहना है कि वह सवाल करती हैं लेकिन जवाब नहीं देती है सरकार। उनका कहना है कि ऐसा माहौल बनाया जा रहा है जैसे कि वह कोई अपराधी हो। ऐसा साबित किया जा रहा है कि यूपीमेंकाबा गाकर उन्होंने कोई क्राइम, अ, क्राइम कर दिया हो। उनका कहना है कि उन पर आरोप है कि वह माहौल बिगाड़ रही हैं। जो नोटिस उन्हें भेजा गया है उसे पढ़कर हंसी आएगी या फिर हैरानी होगी। उनके ससुराल अंबेडकर नगर एक नोटिस भेज दिया गया, जहां पर वहां बात नहीं बनी तो उन्हें दिल्ली में आकर नोटिस थमा दिया गया। उनका कहना है कि उन्हें ऐसा महसूस कराया जा रहा है जैसे कि उन्होंने कोई अपराध कर दिया हो।
वहीं नेहा सिंह कहती हैं कि मुझे समझ नहीं आ रहा है कि मैंने उस गाने में ऐसा क्या लिख दिया। आप लोग भी ये गीत सुने होंगे, नहीं तो सुन लीजिए। ऐसा थोड़ी है कि नशा कर लिया है, कुछ लिख दिया है, सोचा नहीं कि इस गीत का क्या असर पड़ेगा समाज पर। अरे भैया, इससे पहले भी मैंने गीत लिखे हैं, मैं ढाई सालों से गीत लिख रही हूँ, गा रही हूँ। ऐसा नहीं है कि मुझे नहीं पता कि कौन सा शब्द मुझे नहीं बोलना है, नहीं लिखना है, कौन सा शब्द करना है। पूरे होश और हवास में मैंने ये गाना गाया है। मैं चाहती हूँ कि आप लोग उस गीत को ज़रूर सुनिए और बताइए क्या सच में क्या उस गीत में ऐसा कुछ है। नेहा कहती हैं कि मैंने ऐसा कुछ नहीं लिखा है, जो लोग ऐसा कर रहे हैं वो मैंने ही देखा है, क्योंकि गाने में रंगबाज शब्द का इस्तेमाल किया गया। नेहा कहती हैं कि रंगबाजी ही, घर में दो लोग हैं और आप उन पर बुलडोजर चलवा रहे हैं, ये रंगबाजी नहीं तो क्या है। मैं अतिक्रमण के खिलाफ नहीं हूं, लेकिन संवेदनशीलता होना चाहिए। नोटिस पर वह कहती हैं कि उनसे ऐसे सवाल किए गए हैं कि अगर वह उनका हाँ में उत्तर देंगी, ना में उत्तर देंगी तो भी फंसेंगी। वह नोटिस का जवाब नहीं देंगी, वह सवाल करती हैं। neha singh rathore ने डंके की चोट पर ये बातें कही हैं। neha singh rathore की इन बातों से आप कितना सहमत है? क्या वाकई में यहाँ पर योगी सरकार का फैसला सही है या फिर नहीं? इस पर आप राय रख सकते हैं कमेंट सेक्शन में, और नेहा सिंह की बातों से आप कितना सहमत है ये भी बता सकते हैं। फिलहाल हमारी इस रिपोर्ट में इतना ही। बाकी की तमाम अपडेट्स के लिए आप देखते रहिए next9news।